हेलो स्टूडेंट, जो जो छात्र नवोदय विद्यालय 2023 की तैयारी करना चाहते हैं वो इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आप सबके लिए भाषा परिरक्षण का एक paper लेकर आए हैं, जिससे कि आप की भाषा परिरक्षण की तैयारी अच्छे से हो सकती है। तो फिर आप इस वीडियो को पूरा देखें और तैयारी अच्छे से करें। तो यहाँ पर ये निर्देश लिखा है, निर्देश में इकसठ से अस्सी तक प्रश्न दिया रहता है, तो आपको इसी को हल करना रहता है। तो हम इस पर टाइम ना बिताते हुए अपने अनुच्छेद की तरफ सीधे चलते हैं और अपने प्रश्नों को हल करते हैं। तो अनुच्छेद को बस आपको ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पर है, ऊँट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है और इसके पीछे अच्छा तर्क भी है। जिस प्रकार जहाज का निर्माण इस प्रकार होता है कि वह पानी में रहने से उत्पन्न होने वाली सभी समस्याएं, समस्याओं में, समस्याओं से निपट सके, सभी समस्याओं से निपट सके। ठीक उसी प्रकार ऊँट का निर्माण भी मरुस्थल में जीवित रहने, यात्रा करने और अस्तित्व बनाए रखने के लिए हुआ है, जहां भोजन और पानी की न्यूनतम भोजन और पानी की न्यूनता से और जानवर मर जाते हैं, वहाँ ऊँट बहुत अच्छी तरह रहता है। यह अपना भोजन और पानी साथ लिए चलता है। चलता है। अपनी यात्रा प्रारंभ करने से पूर्व अनेक दिनों तक ऊँट खाली ऊँट खाने और पीने के अतिरिक्त कुछ नहीं करता। ठीक है। यह इतना अधिक खाता है कि वसा का एक कुबड़ इसकी पेट पर बन जाता है, जो 45 किलोग्राम तक भारी हो सकता है। इस प्रकार वह कुबड़ वसा का भंडार है, यात्रा करते समय जिसकी आवश्यकता ऊँट को होती है। तो I hope कि आपको ये कहानी समझ में आया होगा। इससे संबंधित अब हम प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर इससे संबंधित एक प्रश्न है हमारे पास, यहाँ पर चलिए। तो प्रश्न नंबर इकसठ, तो प्रश्न नंबर इकसठ में क्या पूछा है, ऊँट की पीठ पर कुबड़ भरा होता है, तो किसके रूप में? वसा से, भोजन से, पानी से, दूध से। तो ये वसा से, ये वाला आपका सही होगा। बासठ में चलते हैं। बासठ में दिया है कि पीठ के कुबड़ के भंडार का उपयोग होता है, तो नींद में, रात में, दिन में या तो ये देखिए यात्रा में होता है, ठीक है, आपका डी सही होगा बासठ का, क्योंकि कुबड़ पेट का भंडार जो है वो यात्रा के दौरान ये सब किया जाता है, ऊँट करता है, ठीक है। और आगे के प्रश्न को देख लेते हैं तिरसठ। तो यहाँ पर भोजन की न्यूनतम का तात्पर्य है, न्यूनता का तात्पर्य है भोजन की पर्याप्तता, भोजन की कमी, भोजन की अधिकता, भोजन की थैली। तो तिरसठ का जो सही होगा वह हमारा सी होगा, भोजन की कमी को कहते हैं, भोजन की न्यूनता का तात्पर्य, ठीक है। तो चलिए आगे के प्रश्नों की तरफ चलते हैं अब हम। प्रश्न नंबर चौंसठ, ऊँट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है क्योंकि वह रेगिस्तान में आसानी से जीवित रह सकता है, इसके पीठ पर कुबड़ होता है, वह बहुत खा पी सकता है, वह भोजन का भंडार बना सकता है। तो इसका जो सही होगा वह ये वाला होगा, ठीक है। और इसका लास्ट प्रश्न है अनुच्छेद पहले का, तो पैंसठ में क्या पूछा है, ऊँट अपने शरीर में का भंडार जमा करता है, तो वसा का, पानी का, भोजन का। तो पैंसठवें का देखिए जो सही होगा वह हमारा ये बी वाला सही होगा, पानी और भोजन, ठीक है। चलिए अनुच्छेद दूसरे की तरफ आज चलते हैं और इसे भी सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर मिस्र के मिस्र के पिरामिडों की गणना पृथ्वी पर स्थित सबसे आश्चर्यजनक भवनों में में होती है। इसका निर्माण लगभग पैंतालीस सौ पूर्व पैंतालीस सौ वर्ष पूर्व हुआ है और मिस्र के निवासी इन महान पिरामिडों का उपयोग फराओं अथवा राजाओं की कब्र के रूप में करते थे। वे राजाओं के शरीर शरीरों की मम्मी बनाकर या उन्हें सुखा कर संरक्षित कर लेते थे और उन्हें इन महान कब्रों में गाड़ देते थे। वे उनके अगले जन्म के उपयोग के लिए खजाने और भोजन भी कब्र में रख देते थे। राजा के कर्मचारियों को भी आसपास की छोटी-छोटी कब्रों में गाड़ा जाता था, जिन्हें मुस्तबा कहा जाता है। नील नदी के तट पर आज भी 35 बड़े और 40 छोटे पिरामिड के अवशेष खड़े हैं। ये मिस्र के महान अतीत की भी याद दिलाते हैं।
तो I hope कि आपको ये कहानी समझ में आया होगा अनुच्छेद का। तो इसके प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। तो मुस्तबाओं में किन्हीं दफनाया जाता था? तो मुस्तबाओं में किन्हें दफनाया जाता था? राजाओं को, रानियों को, कर्मचारियों को या फिर नौकरों को? तो ये जो जो था छाछठ का, वह हमारा सही होगा ये सी, सी वाला है आपका, कर्मचारियों को। ठीक है, मुस्तबाओं में जिन्हें दबाया दफनाया जाता था वह कर्मचारियों को। और सड़सठ की बात करते हैं, कौन सा शब्द संरक्षित का विपरीतार्थ होते विपरीतार्थ है? तो सड़सठ का जो हमारा सही होगा वह सी वाला सही होगा। ठीक है, नष्ट। अड़सठ की बात कर लेते हैं, पिरामिड के अवशेष सहायक हैं। तो इसका जो सही होगा प्रश्न नंबर अड़सठ का, वह हमारा यहाँ पर डी वाला होगा, सांस्कृतिक केंद्र के रूप में। ठीक है, अब उनहत्तर को देख लेते हैं। मिस्र के प्राचीन राजाओं को क्या कहा जाता था? ममी, कर्मचारी, फराओ, मुस्तबा। तो ये जो उनहत्तर का हमारा सही होगा वह हमारा ये बी वाला होगा, सही होगा। ठीक है, फराओ कहा जाता था। और पिरामिड का उपयोग, पिरामिडों का उपयोग के रूप में होता था, तो घर के, कब्र के या फिर किस चीज़ के? तो यहाँ पर ये जो सही होगा यह कब्र के रूप में किया जाता था। I hope कि आपको प्रश्न सत्तर तक क्लियर हो गए होंगे। तो स्टूडेंट अब तक के लिए इतना ही। चलिए मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वीडियो में इसके सेकेंड पार्ट के साथ। और जो जो छात्र चैनल पर नए आए होंगे सब्सक्राइब कर ले चैनल को। चलिए गुड बाय।